तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम लोग UPTET super टेट के इम्पोर्टेंट साइंस विज्ञान के बारे में चर्चा करेंगे। यह फर्स्ट टॉपिक है साइंस के बारे में। चलिएगा, आज का जो मेरा चैप्टर होगा वो साइंस demo lecture first होगा। तो सबसे पहले हम लोग साइंस के बारे में बात करते हैं, विज्ञान। विज्ञान यह सुसंगठित, सुव्यवस्थित, क्रमबद्ध ज्ञान को ही विज्ञान कहते हैं। इसके तीन कंडीशन होते हैं। पहला क्या होता है आपका जो बायोलॉजी है, दूसरा क्या है केमिस्ट्री है, तीसरा क्या है फिजिक्स। बायोलॉजी को जीव विज्ञान कहते हैं और केमिस्ट्री को रसायन विज्ञान कहते हैं और फिजिक्स को भौतिक विज्ञान कहते हैं। तो आज हम लोग यहाँ पे इस चैप्टर में जीव विज्ञान को पढ़ना स्टार्ट करेंगे, जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। देखिएगा, हम लोग बायोलॉजी के बारे में डिस्कस करेंगे। बायोलॉजी जीव विज्ञान, जीव विज्ञान से डिस्कस करते हैं। जीव विज्ञान को दो रूपों में बांटा गया है, जिसको बायोलॉजी कहा जाता है। बायोलॉजी को दो भागों में बांटा गया। फर्स्ट हमारा क्या है, फर्स्ट हमारा क्या है बायोस। बायोस का मतलब क्या होता है, लाइफ या जीवन। और सेकंड जो होता है आपका लॉगस। लॉगस का मतलब होता है स्टडी, मतलब जीवन का अध्ययन ही बायोलॉजी कहलाता है। आप देखेंगे पहली कंडीशन क्या है, study of life is called biology. जीवन का अध्ययन ही बायोलॉजी कहलाता है, जीव विज्ञान कहलाता है। अगली कंडीशन देखेंगे। अगली कंडीशन क्या है हमारी, terms biology was given Lamarck and Trevianus. हम आपको बता दें, सबसे पहले जिन्होंने बायोलॉजी जीव विज्ञान की खोज की थी वो दो साइंटिस्ट थे। पहला क्या थे, लैमार्क, और दूसरा क्या थे, ट्रेविनस। और यह मुख्य इंपॉर्टेंट बात होती है कि जो बायोलॉजी के जनक कहे जाते हैं वो आपके अरस्तु। बायोलॉजी के जो जनक कहे जाते हैं उन्हें अरस्तु को कहा जाता है। इनकी इम्पोर्टेंट बुक लिखी गई थी, जो दो बुक इम्पोर्टेंट है, जिसे एक ही बुक के नाम से जाना जाता है। फर्स्ट बुक वही हमारी क्या है, हिस्टोरिया एनिमेलियम। यह जो बुक है बहुत ही इम्पोर्टेंट बुक है।
आगे देखिएगा, जीव विज्ञान सजीव द्रव्य का अध्ययन ही जीव विज्ञान कहलाता है। इसको दो रूपों में बांटा गया है, जीव विज्ञान को दो रूपों में बांटा गया। फर्स्ट हमारा क्या है, जंतु विज्ञान। जंतु विज्ञान को जूलॉजी कहते हैं। और सेकंड हमारा क्या है, वनस्पति विज्ञान। वनस्पति विज्ञान को बॉटनी और फाइटोलॉजी भी कहा जाता है। जो जीव विज्ञान होता है वो दो भागों में बांटा गया है। पहला हमारा क्या है, जंतु विज्ञान या जूलॉजी, और दूसरा हमारा क्या है, बॉटनी या वनस्पति विज्ञान। चलिएगा आगे देखिएगा, अब हम यहाँ पे कंपेयर करते हैं जंतु विज्ञान में क्या होता है, क्लोरोफिल एब्सेंट होता है। जंतु विज्ञान में क्या होता है, क्लोरोफिल एब्सेंट होता है, इसीलिए जंतु विज्ञान कहे जाते हैं। बट वनस्पति विज्ञान में ये क्लोरोफिल क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। क्लोरोफिल का मतलब होता है जिसके कारण पेड़ पौधे हरे भरे रहते हैं। तो जंतुओं में क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है, इसीलिए उन्हें जंतु कहा जाता है। परंतु वनस्पति में क्या होते हैं, जंतु विज्ञान में ये नहीं पाया जाता है, लेकिन वनस्पति विज्ञान में आपका क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है। दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ का है, यहाँ पे दूसरी बात होती है सेल वाल। जो जंतु विज्ञान में होती है ये सेल वाल होते हैं, वहाँ पे कोशिका भित्ति एब्सेंट होती है। बट आपका जो होता है जंतु विज्ञान में यह एब्सेंट होता है, बट आपका जो वनस्पति विज्ञान होता है इसमें ये क्या होता है, प्रेजेंट होता है। सबसे पहले हमारा क्या है, हम यहाँ पे जो पढ़ेंगे सबसे फर्स्ट इंपॉर्टेंट हमारा टॉपिक होगा कोशिका विज्ञान, साइटोलॉजी। जो विज्ञान है इसमें हम क्या पढ़ेंगे, पहला पढ़ेंगे कोशिका विभाजन, सेल डिवीजन, और दूसरा हम पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे, ऊतक, ऊतक विज्ञान। ऊतक विज्ञान में हम लोग इसके बारे में चर्चा करेंगे। चलिएगा, जो हमारा दूसरा टॉपिक होगा वो होगा ह्यूमन बॉडी। ह्यूमन बॉडी में हम क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले पढ़ेंगे पोषण एवं पाचन तंत्र, दूसरा क्या पढ़ेंगे श्वसन, तीसरा क्या पढ़ेंगे परिसंचरण, चौथा क्या पढ़ेंगे उत्सर्जन, और जो हमारा पांचवा होगा अंतःस्रावी तंत्र होगा, और छठा होगा तंत्रिका तंत्र, सातवां क्या होगा प-, परिरक्षा तंत्र, और आठवां क्या होगा प्रजनन, नौवां क्या होगा कंकाल। इसके बारे में डिस्कस करेंगे। चलिएगा, जो अगला टॉपिक होगा थर्ड, वो क्या पढ़ेंगे, अनुनांश अनुवांशिक विज्ञान, जेनेटिक्स। जेनेटिक्स में हम मेरा तीन टॉपिक इंपॉर्टेंट होगा, मेंडल के नियम, दूसरा क्या होगा मेंडल के अपवाद, तीसरा क्या होगा आणविक अनुवांशिक, चौथा जो हमारा टॉपिक होगा वनस्पति विज्ञान, बॉटनी होगा। बॉटनी में हम लोग क्या पढ़ेंगे, पौधों का वर्गीकरण पढ़ेंगे, दूसरा क्या पढ़ेंगे पौधों के अंग पढ़ेंगे, तीसरा क्या पढ़ेंगे पौधों के हार्मोन्स पढ़ेंगे। इतना जो टॉपिक होगा इसको हम लोग कंप्लीट करेंगे। बस आज के लिए इतना। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत। मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।